साल 2019 खत्म होने वाला है, कुछ ही चंद दिन बचे हैं और साल 2019 तब्दील हो जाएगा 2020 में। लेकिन इस साल हमने क्या कुछ पाया, क्या कुछ खोया। पाया तो बहुत कुछ, खोया एक बहुत बड़ी चीज को, वर्ल्ड कप का सपना चूर हो गया हमारा। 2019 में वर्ल्ड कप खेला गया था इंग्लैंड में, सेमीफाइनल हम हार गए क्योंकि बहुत ज्यादा सवाल उठे थे कि आखिर महेंद्र सिंह धोनी को क्यों भेजा गया नीचे क्रम में बैटिंग के लिए। yuvraj singh जो कि team india के विस्फोटक बल्लेबाज हैं, अब संन्यास ले चुके हैं। इसी साल जून में उन्होंने संन्यास ले लिया, क्रिकेट को अलविदा कह दिया। लेकिन यूवी ने यहां पर धोनी के साथ अपना एक याराना शेयर किया। उन्होंने साफ साफ कहा, एक बंदा है जो मैं इस साल भी वर्ल्ड कप दिलाता, वो था ms dhoni. पर वो बहुत ज्यादा खफा है, बहुत ज्यादा गुस्से में भी थे team india से कि आखिर क्या हुआ team india में ऐसा कि एमएसडी को नंबर 7 पर बल्लेबाजी करने भेजा गया जब सारे विकेट गिर चुके थे। आपने ऋषभ पंत को ऊपर भेजा, आपने तमाम क्रिकेटर्स जितने भी हमारे उसके ऊपर क्रम में बल्लेबाजी करते सबको आपने ऊपर भेजा, लेकिन इस साल आपने वर्ल्ड कप में क्यों ms dhoni को नीचे भेजा? और आपको याद होगा कि ms dhoni ने इस मैच में 50 रन भी बनाए थे न्यूजीलैंड के खिलाफ, लेकिन आखिर क्यों हुआ ऐसा? इसका सपना चूर हुआ था क्योंकि विराट खुद कहते हैं कि वो वर्ल्ड कप का सेमीफाइनल का आधा घंटा छोड़ दीजिए तो हमने सारा साल हमारा अच्छा गया है। लेकिन इस तरफ युवराज ने साफ साफ कहा है कि 2019 में एक चीज का मलाल रहेगा वर्ल्ड कप का। लेकिन यहां पर साफ साफ उन्होंने कहा कि ये अगर हम जीतते तो सिर्फ और सिर्फ एक बंदा हमें जीत दिलाता, वो था महेंद्र सिंह धोनी। क्यों उसे नीचे भेजा गया? आप उनको नीचे भेजते हैं। और उन्होंने कहीं ना कहीं कहा भी था कि 2011 में आप देखिए महेंद्र सिंह धोनी युवराज से पहले उतरे थे, तो युवराज से पहले स्किपर का आना बहुत बड़ी बात थी और धोनी ने भी उस वक्त कमाल की पारी खेली थी और not out निकले थे। उसके बाद युवराज को कहीं ना कहीं भरोसा भी हुआ था अपने दोस्त पे कि ms dhoni में एक वो काबिलियत है, वही कुछ ऐसा कर सकते हैं और टीम जीत सकती है। तो कहीं ना कहीं उन्होंने तारीफ करते हुए कहा महेंद्र सिंह धोनी का कि ये बंदे में वो बात है, वो जज्बात है, देश के लिए पूरी एक फीलिंग है, भावना है, ये जरूर हमें वर्ल्ड कप दिलाते। लेकिन क्या ही करते जब हमारे पास ओवर्स ही नहीं बचे थे। आप नीचे क्रम में बल्लेबाजी करने भेज रहे हैं, सारे विकेट गिर गए थे, दबाव किसी भी खिलाड़ी पर बन जाता है। वो तो फिर भी कैप्टन कूल है और बहुत ज्यादा उन्होंने फेस किया उस चीज को। लेकिन आपको याद होगा जब ms dhoni का विकेट गिरा था तो कहीं ना कहीं उनके आंखों से आंसू भी आ गए थे, क्योंकि वो एक सपना था हम सबका कि हम 2015 में वर्ल्ड कप नहीं जीत पाए थे, तो 2019 में कहीं ना कहीं हमारे पास एक चांस था वर्ल्ड कप जीतने के बाद, क्योंकि 2011 में हमने वर्ल्ड कप जीता था। 2 अप्रैल 2011 मुंबई का वानखेड़े स्टेडियम उस बात का गवाह बना, श्रीलंका को हमने हराया था। और कहीं ना कहीं अब युवराज ने साफ साफ कहा कि बस 2019 में एक चीज का मलाल है कि हम वर्ल्ड कप नहीं जीते, और इस मैच को जिताता तो सिर्फ और सिर्फ महेंद्र सिंह धोनी जिता सकता था। तो फिलहाल के लिए दीजिए इजाजत और देखते रहिए नेक्स्ट।